5 साल से 10 साल के बच्चों में यानी ग्रोइंग एज में बच्चों को क्या आहार दें? अक्सर माओ की ये बहुत बड़ी टेंशन होती है कि बच्चों की ग्रोइंग एज है, उनको किस तरह का हेल्थी फूड दे ताकि उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो, उनको पोषक तत्व पूरी तरह मिले। तो मैं डॉक्टर मोनिका, वरिष्ठ प्राकृतिक चिकित्सक व आहार विशेषज्ञ, आज आपको बताऊंगी कि ग्रोइंग एज में बच्चों को किस किस तरह का आहार देना चाहिए। बेसिकली ग्रोइंग एज में मसल मास ज़्यादा गेन होना चाहिए, तो उस कंडीशन में हमें बच्चों को प्रोटीन इंटेक प्रॉपर कराना चाहिए। प्रोटीन का सबसे बेस्ट सोर्स है आपकी दालें। आप उनको स्प्राउट्स इंटेक करा सकते हैं, दालें दे सकते हैं। अगर बच्चे दालें नहीं खाते खुश होके तो आप दाल का स्टफ परांठा दे सकते हो, रोटी की फॉर्म में उनको दे सकते हो स्टफ करके। उसके अलावा उन्हें बादाम खिला सकते हैं, पर्टिकुलर सीड्स साथ में दे सकते हैं ताकि उनका इंटेक प्रॉपर रहे। उसके अलावा ज़रूरत होती है ग्रोइंग एज में कैल्शियम की, तो कैल्शियम के लिए बेस्ट सोर्स है आपका दूध। दूध के अलावा आप उन्हें टोफू खिला सकते हैं, पनीर दे सकते हैं, जिससे उनका ग्रोइंग एज में कैल्शियम का रेशो कवर रहेगा। उसके अलावा आप उन्हें मौसम के अनुसार मिलने वाली फल और सब्जियां, इनका सेवन प्रॉपर कराएं ताकि किसी तरह के मिनरल्स बॉडी में कम ना रहे। उसके साथ साथ आपको एक चीज़ ध्यान रखने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि बच्चों में पानी की कमी कभी भी ना हो, उनकी बॉडी को हाइड्रेट करना बहुत ज़रूरी है। हाइड्रेट प्रॉपर बॉडी रहेगी, हर तरह के मिनरल्स विटामिन्स प्रॉपर बॉडी में जाएंगे, पूरी तरह से पोषक तत्व जाएंगे, तो उन्हें किसी तरह की शरीर में कमजोरी नहीं रहेगी। तो इस प्रकार बच्चों के आहार में इन चीज़ों को आप इंक्लूड कीजिए और इसके साथ साथ उन्हें किस तरह की रेसिपीज़ में हम फूड दे सकते हैं, हम अपने नेक्स्ट पार्ट में आपको कुछ पर्टिकुलर रेसिपीज़ के बारे में भी इंट्रोड्यूस करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।